नमस्कार दोस्तों, देखिए मित्रों, आज हम राजस्थान में जो 1857 की क्रांति है उस बारे में कुछ महत्वपूर्ण जो फैक्ट हैं उन पर बात करेंगे। और बहुत ज्यादा संभावना है कि जब 1857 की क्रांति सिलेबस में हो तो उसमें से क्वेश्चन भी पूछा जाता है, तो बहुत अच्छे से सुनिएगा। और इसके साथ ही आपको एक क्वेश्चन का जवाब देना है कि राजस्थान में जो आमेर रियासत, आमेर रियासत जो थी वहां सबसे ज्यादा वर्षों तक शासन किस शासक ने किया था? आमेर रियासत में सबसे ज्यादा शासन किस शासक के द्वारा किया गया, यह आपको कमेंट करके बताना है। तो आज हम आगे पढ़ते हैं 1857 की क्रांति के जो महत्वपूर्ण फैक्ट हैं उनके बारे में, और इसके साथ ही वीडियो को लाइक जरूर किया कीजिए। अब देखिएगा 1857 की जो क्रांति है इसमें थोड़ा सा मैं आपको एक चीज मैं बता दूं, थोड़ा सा डिफरेंस बता दूं, कई बार विद्यार्थी थोड़े से कंफ्यूज हो जाते हैं। देखिए, एक तो सब्सिडियरी अलायंस होती है, सब्सिडियरी अलायंस जिसको आप कहते हो सहायक संधियां, और एक होती है सबऑर्डिनेट अलायंस, सबऑर्डिनेट अलायंस जिसको आप कहते हो आश्रित पार्थिक्य की नीति, आश्रित पार्थिक्य की नीति। सब्सिडियरी अलायंस जो होती है यानी सहायक संधियां, ये संधियां हुई थी 1798 से लेकर के 1805 के बीच में। जो गवर्नर जनरल था यहां पर कौन? लॉर्ड वेलेजली। उस वक्त भारत का गवर्नर जनरल कौन था? लॉर्ड वेलेजली था, 1798 से 1805। उस समय जो सहायक संधियां हुई थी वो कहलाती है सब्सिडियरी अलायंस, और उसमें आप पढ़ते हो भरतपुर, अलवर। पहली भरतपुर थी सितंबर 1803 में और उसके बाद में अलवर थी नवंबर 1803 में। तो वो जो संधियां हैं उन संधियों को हम क्या कहते हैं? सहायक संधियां कहते हैं, सब्सिडियरी अलायंस। यानी आमने सामने बैठ के और बराबरी की बात कि दो शर्त आपकी तो दो शर्त हमारी, वो वाली पोजीशन थी कब? 1803 में। और ये जो है सब ऑर्डिनेट, नाम से ही पता चल रहा है सब ऑर्डिनेट, अब आप यहां हमारे बराबर नहीं, अब हमारे अधीन। तो ये जो संधियां हैं इनको सब ऑर्डिनेट अलायंस कहते हैं। सही नाम तो है आश्रित पार्थिक्य की नीति, बोलचाल में इसको सहायक संधि कह देते हैं। उस समय गवर्नर जनरल कौन था? लॉर्ड होर्डिंग्स।
ये ध्यान में रखिएगा, उस समय गवर्नर जनरल था लॉर्ड होर्डिंग्स। 1817 से 23 के मध्य जो सहायक संधियाँ होती है, जो सबसे पहली की थी करौली ने, नवंबर 1817 में। तो और फिर कोटा जो विस्तृत संधि की गई तो वो थी दिसंबर 1817 में। और सबसे अंत में इसमें नाम आता है सिरोही का 1823 में। तो इस तरह से ये जो संधियाँ हैं, तो ये जो सब ऑर्डिनेट अलायंस थी, इन संधियों ने, सब ऑर्डिनेट अलायंस ने यहाँ के राजाओं को पूरी तरह से अधीन कर दिया था किसके? अंग्रेजों के। हालाँकि अंग्रेजों ने कहा था कि हम आपके आंतरिक मामलों में जो है हस्तक्षेप वगैरह नहीं करेंगे, लेकिन अंग्रेजों के वो बातें सिर्फ बोलने की थी। अंग्रेजों का हस्तक्षेप हद से अधिक था, हद से अधिक। तो ये चीजों में थोड़ा डिफरेंस आप समझ गए होंगे कि जब हम सहायक संधियों की बात करते हैं तो ये सहायक संधियाँ पहले वाली सब्सिडियरी अलायंस और ये सब ऑर्डिनेट अलायंस, ये पहले कई बार आप नाम आता है भरतपुर का, तो वो किस संदर्भ में आता है, वो ये है। तो उस समय गवर्नर जनरल कौन था, यहाँ कौन था, ये थोड़ा सा फैक्ट है और आप इसको ध्यान में रख लीजिएगा। तो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की जब हम बात करते हैं, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति, तो उस समय जो है यहाँ गवर्नर जनरल कौन था भारत का, ये आप ध्यान में रखिएगा। उस समय गवर्नर जनरल था लॉर्ड कैनिंग। और इसके अलावा एजीजी की बात करें जो कि कहाँ बैठता था, अजमेर। कहाँ का एजीजी? राजस्थान का। एजेंट टू गवर्नर जनरल, ये सब चीजें आपने पढ़ी होगी, मैं मेन फैक्ट का रिवीजन करवा रहा हूँ। अब ये सारा जो सिस्टम व्यवस्था कोई नहीं समझा रहा, आपको मेन मेन पॉइंट का रिवीजन करवा रहा हूँ। तो एजीजी था एजेंट टू गवर्नर जनरल, वो कौन था उस समय? George Patrick Lawrence. और बाकी जैसे कई पीए वगैरह थे पॉलिटिकल एजेंट, तो मेवाड़ की बात करें, मेवाड़ का पॉलिटिकल एजेंट था मेजर सावर। कोटा की बात करें तो कोटा का था मेजर बर्टन। भरतपुर की बात करें तो भरतपुर का था मॉरिसन। मारवाड़ की बात करें तो मारवाड़ का था मैकमेसन और जयपुर का था कर्नल ईडन। तो ये आप ध्यान में रखिएगा। और राजस्थान का पहला जो है एजीजी कौन था, तो वो था लोकेट। ये ध्यान में रखिएगा, राजस्थान का पहला एजीजी वो था लोकेट। 1832 में स्थापित किया गया था इस पोस्ट को, मुख्यालय बनाया गया था अजमेर में। तो ये थोड़ा सा पॉइंट आप इस चीज को ध्यान में रखिएगा। उस समय देखिएगा राजस्थान में छह सैनिक छावनियाँ थी। उस समय की हम बात करते हैं तो, तो वो छह सैनिक छावनियाँ कौन कौन सी थी, मैं इसको फिर से शुरू से लिख देता हूँ।
उस समय जो छह सैनिक छावनियां थी, आपको सबको याद होगा, नसीराबाद, इसके बाद में हम बात करते हैं नीमच, फिर उसके बाद में हम बात करते हैं एरिनपुरा, फिर आता है खेरवाड़ा, और उसके बाद में आता है ब्यावर, और फिर लास्ट में है देवली। तो इसमें जो नसीराबाद है वो अजमेर में, नीमच जो कि कहां था, एमपी में, वर्तमान में जो है ये एमपी में है, लेकिन उस समय नीमच मेवाड़ रियासत के अंतर्गत आता था। एरिनपुरा ये कहां पर थे, पाली में, खेरवाड़ा उदयपुर में, ब्यावर अजमेर में और देवली टोंक में। इसमें दो रियासत ऐसी थी जो सैनिक छावनी थी, लेकिन फिर भी वहां पर विद्रोह है नहीं हुआ। तो वो दो रियासत थी खेरवाड़ा और ब्यावर। ये दो रियासत ऐसी है जहां पर सैनिक छावनी थी, फिर भी यहां पर विद्रोह है नहीं हुआ था। तो देखिए पूरे भारत में उस समय जो डेट डिसाइड की गई थी क्रांति की वो थी इकतीस मई, लेकिन 10 मई को ही मेरठ की छावनी से विद्रोह है शुरू हो गया था। और वो 10 मई को जो वहां से शुरू हुआ तो उसकी लो जो है वो नसीराबाद में भी हुई, और नसीराबाद के अंदर जो है वो 28 मई अठारह सौ सत्तावन को क्रांति का बिगुल बज जाता है। कब? 28 मई अठारह सौ सत्तावन को। यहां पर क्रांतिकारी नेता जो हैं वो जैसे बख्तावर सिंह ये नेता थे। किस किस ने विद्रोह किया था? जैसे पंद्रहवीं बंगाल नेटिव इन्फेंट्री ने विद्रोह कर दिया था, इनका सहयोग तीसवीं बंगाल नेटिव इन्फेंट्री उसने भी इनका साथ दिया। तो इन सबने जो है इनका सहयोग किया, तो ये जो विद्रोह कर दिया था पंद्रहवीं बंगाल नेटिव इन्फेंट्री ने। आपसे डेट पूछी जा सकती है तो 28 मई अठारह सौ सत्तावन। और यहां से इस छावनी पर अब जो है अधिकार किसका हो गया? क्रांतिकारियों का। और यहां पर अधिकार करने के बाद में ये कहां रवाना हो गए थे? दिल्ली रवाना हो गए। इसके बाद में हम बात करते हैं नीमच की। तो नीमच में होता है 3 जून अठारह सौ सत्तावन को। और क्रांतिकारी नेता कौन कौन थे? तो मोहम्मद अली बेग और हीरा सिंह, ये कुछ नाम है महत्वपूर्ण। तो मोहम्मद अली बेग और हीरा सिंह का इनका नाम आप ध्यान में रखिएगा। यहां पर एक घटनाक्रम होता है, 40 अंग्रेज परिवार जो हैं, 40 अंग्रेज परिवार सहित यहां से भागते हैं और चित्तौड़गढ़ के डूंगला गांव में, चित्तौड़गढ़ के डूंगला गांव में एक किसान होता है रुंगाराम, उसके घर जाकर के शरण लेते हैं। तो मेवाड़ का जो उस समय राणा थे स्वरूप सिंह, तो उन्होंने वहां से निकाल करके उनकी सहायता की और इनको जग मंदिर के महलों में रखा। तो थोड़ा सा इस पॉइंट को आप ध्यान में रख लीजिएगा। इसके बाद में हम बात करते हैं देवली को। तो देवली के अंदर देखिए 5 जून को होता है, हालांकि देवली में कोई बहुत बड़ा नहीं हुआ। देवली के अंदर जो है ये जो नीमच वाले सैनिक थे ये देवली पहुंच जाते हैं और तब यहां के सैनिक भी विद्रोह कर देते हैं। ये तीन जून से को जैसे यहां विद्रोह हो गया था नीमच में, फिर ये बाद में पांच जून तक ये देवली पहुंच गए टोंक, तो वहां के सैनिकों ने इन्होंने विद्रोह कर दिया और देवली छावनी को आग लगा दी और दिल्ली रवाना हो गए। तो देवली में पांच जून को हुआ था, इतना ध्यान में रखना है। अट्ठाईस मई को नसीराबाद, नीमच को तीन जून, देवली को पांच जून। एरिनपुरा की बात करें तो एरिनपुरा का होता है इक्कीस अगस्त अठारह सौ सत्तावन को, तो यहां पर ध्यान रख लीजिएगा। और, और जो एक नारा दिया गया था, चलो दिल्ली मारो फिरंगी, वो नारा इसी एरिनपुरा वाले सैनिकों के द्वारा दिया गया था और यहां से ये दिल्ली की ओर रवाना हो जाते हैं। लेकिन रास्ते में खेरवा जो कि स्थान पड़ता है पाली में, वहां पर कुशाल सिंह चंपावत वो जो है वो उनसे इनकी मुलाकात होती है और वो इनकी सहायता करता है। तो ये आपका जो सैनिक छावनियां है उनका मेन मेन पॉइंट हो गए सारे। चार सैनिक छावनियां हैं, नसीराबाद, नीमच, एरिनपुरा और देवली, इनके बारे में तो है, और खेरवाड़ा और ब्यावर के अंदर कोई विद्रोह है नहीं होता। अब दो प्रमुख स्थान ऐसे आपसे पूछ सकता है जो सैनिक छावनी नहीं थे लेकिन उनके विद्रोह ने पूरे राजस्थान को हिला के रख दिया, यहां तक कि नेशनल लेवल पे भी हिला के रख दिया, वो था आहवा। तो आहवा के अंदर देखिए ठाकुर था एक कुशाल सिंह चंपावत, कुशाल सिंह चंपावत। तो यहां पर जो है आहवा कहां पड़ता है, पाली में है। आहवा के ठाकुर कुशाल सिंह चंपावत ने विद्रोह कर दिया। तो तीन युद्ध आपको ध्यान में रखने हैं कुशाल सिंह चंपावत के। सबसे पहला जो युद्ध था वो था बिठोड़ा का युद्ध, दूसरा जो युद्ध था वो था चेलावास का युद्ध, ये सब स्थान पाली में है, और तीसरा जो स्थान है वो तीसरा युद्ध था आहवा का युद्ध। और ये तीनों ही जो स्थान है वो वर्तमान पाली में ही है। बिठोड़ा का युद्ध जो होता है वो होता है आठ सितंबर अठारह सौ सत्तावन को। इसके दस दिन बाद होता है चेलावास का युद्ध अठारह सितंबर को, और उसके बाद आहवा का युद्ध होता है बीस जनवरी अठारह सौ अट्ठावन को। बिठोड़ा का जो युद्ध होता है उसमें एक तरफ कौन होता है, कुशाल सिंह, और कुशाल सिंह के साथ में होते हैं क्रांतिकारी सैनिक। एक तरफ तो ये थे और दूसरी तरफ मारवाड़ का शासक तख्त सिंह, इनकी सेना होती है, मारवाड़ के शासक की सेना, और अंग्रेज अधिकारी हीथकोट की सेना, तो ये कईयों की सेना होती है। लेकिन इसमें विजित जो होता है वो कुशाल सिंह होता है, और जोधपुर सेना का जो प्रमुख होता है ओनाड सिंह, वो मारा जाता है। तो पहले युद्ध में किसकी विजित, जो विजय किसकी हुई, कुशाल सिंह की। दूसरा चेलावास का युद्ध कहते हैं, और इस चेलावास के युद्ध को ही काले गोरों का या गोरे काले का युद्ध भी कहा जाता है। ये किस किस के बीच में होता है, एक तरफ वही कुशाल सिंह और दूसरी तरफ अब अंग्रेज यानी गोरे, कौन कौन, पैट्रिक लॉरेंस जो कि उस समय राजस्थान का एजीजी, और एक इसके साथ था मारवाड़ का पीए जो है पॉलिटिकल एजेंट मैक मेसन। तो मैक मेसन जो है वो मारा जाता है इसमें, और मैक मेसन को मारने के बाद में मैक मेसन का सिर काट करके आहवा के किले पर क्रांतिकारियों ने लटका दिया। इस युद्ध में भी किसकी विजय हुई? कुशाल सिंह चंपावत की। अब इसके बाद में तीसरा युद्ध होता है आहवा का युद्ध। इस बार कर्नल होम्स के नेतृत्व में सेना आती है और इस बार जो कुशाल सिंह है वो पराजित हो जाता है। और शरण कहां लेता है? कोठारिया के रावत जोध सिंह के यहां पर जाकर के शरण लेता है। अंग्रेज सेना जो है वो आहवा को लूटती है और सुगाली माता जो कि अठारह की जो क्रांति है उसकी देवी भी मानी जाती है, तो सुगाली माता की जो मूर्ति है वो अंग्रेज अपने साथ में ले जाते हैं। ये आप ध्यान में रख लीजिएगा। 1860 के अंदर जो है वो कुशाल सिंह ने नीमच में आत्मसमर्पण कर दिया। जांच के लिए टे, टेलर आयोग बिठाया गया, लेकिन आरोप साबित नहीं हुए और कुशाल सिंह को जो है वो रिहा कर दिया गया। तो यह बड़ा जोरदार हुआ था सारा। आप देख लीजिए कितना तीन युद्ध हो गए, मतलब उस वक्त राजस्थान का जो एजीजी उससे भी पार नहीं पड़ी थी। तो यह आहवा के बारे में महत्वपूर्ण जानकारी थी। अब बात करते हैं कोटा के बारे में। देखिए कोटा में उस समय जो है वहां का कोटा का शासक जो है वो होता है राम सिंह सेकंड। कोटा के अंदर जो विद्रोही करने वाले जो क्रांतिकारी नेता थे वो थे जयदयाल भटनागर और दूसरे थे मेहराब खान। तो ये प्रमुख नेता थे। और मेजर बर्टन जो है वो 12 अक्टूबर को कोटा आता है। इसको हालांकि पहले जो है बोल दिया गया था कि भाई आपके खिलाफ विद्रोह है, आप मत आना कोटा, फिर भी यही आया। तो 12 अक्टूबर को बर्टन कोटा आता है और 15 अक्टूबर को जो है वो ये पूरी तरह से विद्रोह हो जाता है। और ना केवल इन क्रांतिकारियों के द्वारा बल्कि जो पूरी जनता है उसके द्वारा विद्रोह कर दिया गया था, इसलिए कोटा का विद्रोह है जन विद्रोह है माना जाता है। तो इस विद्रोह में क्या क्या किया गया, जो मेजर बर्टन है उसकी हत्या कर दी गई और मेजर बर्टन का सर जो है वो काट दिया गया और सर काट करके संपूर्ण कोटा शहर के अंदर घुमाया गया। और मेजर बर्टन के अलावा मेजर बर्टन के दो पुत्र थे, उनको भी मार दिया गया और डॉक्टर थे सेडलर और काटम, उनको भी मार दिया गया। और राम सिंह सेकंड को कर दिया नजरबंद, यानी महल के अंदर बंद कर दिया। अब आप ना कहीं जाओगे और ना कहीं आओगे। और पूरा जो महल है पूरा कोटे पर किसका अधिकार हो गया, क्रांतिकारियों का। और लगभग छह महीने तक, यानी पंद्रह अक्टूबर को हुआ था ये जो विद्रोह था, छह महीने तक कोटा पर क्रांतिकारियों का अधिकार रहता है। इसके बाद में जो है मार्च अठारह में, मार्च अठारह में रॉबर्ट्स के नेतृत्व में सेना आती है और रॉबर्ट्स की सहायता करेगा करौली का शासक मदन पाल सिंह, मदन पाल सिंह। और इस बार जो है क्रांतिकारी हार जाते हैं और जयदयाल भटनागर और मेहराब खान दोनों को फांसी दे दी जाती है। तो इस प्रकार से कोटा का विद्रोह जो है उसको दबा दिया जाता है। तो ये कुछ एक पॉइंट जो है कोटा से संबंधित आप ध्यान में रखिएगा। इसके बाद में बाकी हल्के फुल्के फैक्ट कई होते हैं, जैसे एकमात्र शासक जो रियासत से बाहर गया था सहायता करने के लिए, जो राजपुताना से बाहर गया, तो वह था बीकानेर का सरदार सिंह। सरदार सिंह गया था ये बाड़लू नामक स्थान पर। बाड़लू है ये हरियाणा की तरफ पड़ता है। बाड़लू नामक स्थान पर गया था अंग्रेजों की सहायता करने के लिए। तो थोड़ा सा इन बिंदुओं को आप ध्यान में रख लीजिएगा। एक देखिए नाम आता है तात्या टोपे का। तात्या टोपे जो है ये नाना साहब का सेवक था और कहां का विद्रोही नेता था? ग्वालियर का। ये राजस्थान दो बार आया था सहायता की आस में। काफी नाम सुना था इसने राजस्थान का कि राजस्थान में सहायता मिलेगी, यहाँ के जो राजा हैं वो सहायता करेंगे, लेकिन आशा के विपरीत यहाँ मामला पूरा ही उल्टा था और तात्या टोपे को कोई भी सहायता प्राप्त यहाँ से नहीं हुई। कोई एक दो जगह कोई हल्की फुल्की प्राप्त हुई, बाकी तात्या टोपे को सहायता प्राप्त नहीं होती है। राजस्थान दो बार आता है तात्या टोपे। पहली बार तो 8 अगस्त अठारह सौ सत्तावन को आया और दूसरी बार दिसंबर अठारह सौ सत्तावन में आता है। और दोनों बारी तात्या टोपे को जो सहायता मिलनी चाहिए थी वो सहायता प्राप्त नहीं होती। तात्या टोपे का नाम भी आप ध्यान में रखिएगा, रामचंद्र पांडुरंग टोपे। ये कई बार आ सकता है, रामचंद्र पांडुरंग टोपे, यह तात्या टोपे का सही नाम है। और बाद में यहां आता है सहायता प्राप्त नहीं होती। कुछ ठा, ठाकुर जो थे उन्होंने सहायता जरूर की थी। एक तो एक तो कोठारिया के रावत थे जोध सिंह, उन्होंने भी सहायता की थी। और एक सलूम्बर के रावत थे केसरी सिंह चुंडावत, उन्होंने भी सहायता की थी। तो ये कई इनका नाम आता है, आप इनका ध्यान रख लीजिएगा, जोध सिंह और केसरी सिंह चुंडावत। इसके बाद में देखिए कुछ इनके युद्ध वगैरह होते हैं, कुछ घटनाक्रम। फिर नरवर का जागीरदार मान सिंह नरूका, वो धोखे से इनको पास में रखता है और धोखे से अंग्रेजों को सूचना दे देता है और इनको गिरफ्तार करवा देता है। 18 अप्रैल अठारह को एमपी में शिवपुरी स्थान पर जो है वो तात्या टोपे को फांसी दे दी जाती है। तो ये कई महत्वपूर्ण बिंदु थे जो मैंने आपको बताए। एक प्रकार से जितने भी महत्वपूर्ण बिंदु थे उनका रिवीजन हो गया। और जैसे कई हैं, जैसे अमरचंद बांठिया है, तो वो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का उनको भामाशाह है कहा जाता है। तो इस तरह से कई बिंदु आप ध्यान में रख लीजिएगा। तो आशा है कि जितने भी महत्वपूर्ण बिंदु हैं उनका रिवीजन आपका अच्छे से हो गया है और इसी प्रकार से आप पढ़ते रहिए, रिवीजन करते रहिए। तो आज की वीडियो में इतना ही, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।